देश में अब तक सत्यासी लाख बीस हजार से अधिक लोगों को लगाया गया कोरोना का टीका। 50 वर्ष से अधिक आयु वाले तीसरे वर्ग के लिए अगले महीने से शुरू होगा टीकाकरण अभियान। मध्य प्रदेश के सीधी जिले में यात्री बस के नहर में गिरने से अब तक 45 लोगों की मौत, राहत और बचाव कार्य जारी। सरगुजा जिले में बर्ड फ्लू का मामला सामने आया, प्रशासन ने बर्ड फ्लू की रोकथाम के लिए अलर्ट जारी किया। और देश भर में बसंत पंचमी तथा सरस्वती पूजा का पर्व श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अनुराधा दुबे और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि सरकार 50 वर्ष से अधिक आयु वाले तीसरे वर्ग के लिए अगले महीने से कोरोना टीकाकरण अभियान शुरू करेगी। वर्ष 2020-22 के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय के बजट के बारे में पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने 16 जनवरी से स्वास्थ्य कर्मियों को कोविड टीका लगाने का अभियान शुरू किया था और 2 फरवरी से कोरोना नियंत्रण के लिए अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं के दूसरे वर्ग को टीका लगाने का कार्य शुरू किया गया। उन्होंने बताया कि जिन लोगों को टीके की पहली खुराक दी जा चुकी है, उन्हें इस महीने की 13 तारीख से दूसरी खुराक दी जा रही है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि कोरोना टीकाकरण के साथ ही लोगों को संक्रमण से बचने के लिए जारी दिशा निर्देशों का पालन करते रहना चाहिए। देश में अब तक सत्यासी लाख बीस हजार से अधिक लोगों को कोरोना का टीका लगाया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में चार लाख पैंतीस हजार से अधिक लोगों को कोरोना टीके की खुराक दी गई है। इस बीच देश में कोरोना संक्रमण से ठीक होने वाले लोगों की दर सत्तानवे दशमलव तीन दो प्रतिशत हो गई है। मंत्रालय ने बताया कि अभी देश में लगभग एक लाख छत्तीस हजार सक्रिय मामले हैं, जो कुल मामलों का केवल एक दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। इधर छत्तीसगढ़ में भी स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं को कोरोना टीका लगाने का कार्य लगातार जारी है। प्रदेश में अब स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को कोरोना टीका का दूसरा डोज लगाने का कार्य भी शुरू कर दिया गया है। कबीरधाम जिले में स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को कोरोना टीके का दूसरा डोज दिया जा रहा है।
इस बीच प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या तीन लाख नौ हजार से अधिक हो गई है। इनमें से तीन लाख दो हजार से अधिक लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। वर्तमान में लगभग तीन हजार कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज विभिन्न अस्पतालों और होम आइसोलेशन में चल रहा है। मध्य प्रदेश के सीधी में करीब चौवन यात्रियों को ले जा रही बस के नहर में गिर जाने से 45 लोगों की मौत हो गई है। राज्य आपदा मोचन बल के जवानों और गोताखोरों ने अब तक सात लोगों को बचा लिया है। शेष यात्रियों की तलाश जारी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मृतकों के परिजनों को पाँच पाँच लाख रुपए देने की घोषणा की है। श्री चौहान ने कलेक्टर से बातचीत की और बचाव कार्य की निगरानी के लिए दो मंत्रियों को घटनास्थल के लिए रवाना किया है। ये बस उस समय दुर्घटनाग्रस्त हुई जब सीधी से सतना जा रही थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बस दुर्घटना पर शोक व्यक्त करते हुए प्रधानमंत्री राहत कोष से दुर्घटना में मरने वालों के निकट संबंधी के लिए दो दो लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। प्रदेश के सरगुजा जिले में भी बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है। जिले के सरगावा स्थित शासकीय कुक्कुट फार्म में बर्ड फ्लू का मामला सामने आया है। पिछले कुछ दिनों से इस कुक्कुट फार्म में मुर्गे मुर्गियों की मौत हो रही थी। यहां से सैंपल जांच के लिए भोपाल स्थित लैब भेजे गए थे, जहां से रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके बाद से जिला प्रशासन ने अलर्ट जारी कर दिया है। पशुधन विकास विभाग के अतिरिक्त संचालक डॉक्टर के के ध्रुव ने बताया कि बर्ड फ्लू की रोकथाम के लिए सरगावा स्थित कुक्कुट फार्म के एक किलोमीटर के दायरे में आने वाले मुर्गे मुर्गियों को भी मारकर दफनाया जा रहा है।
यहाँ bird flu H five N one positive की सूचना यहाँ से मिली है, रिपोर्टिंग हुई है। और उसके आधार पे जो भारत सरकार के गाइडलाइन है उसके तहत एक से दस किलोमीटर के जो रेडियस होते हैं वहाँ पे अभी सर्वे काम चल रहा है। और एक किलोमीटर रेडियस के अंदर जितने भी पक्षियाँ होंगे उनको कलिंग किया जाएगा, उनको मारा जाएगा, नष्ट किया जाएगा। मुर्गी के दुकानें जहाँ पर हैं उनकी सतत निगरानी तो पहले से भी रखी जा रही थी, अब और भी कड़ाई से उसका पालन किया जाएगा।
उल्लेखनीय है कि ये कुक्कुट फार्म एक अन्य बीमारी की वजह से बीते साल चार माह से बंद था। वहीं प्रशासन द्वारा एहतियात के तौर पर क्षेत्र के चिकन बाजार को भी बंद करा दिया गया है। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का।
Hey girls! आज तो पार्टी चाहिए। चैंपियन के साथ सेल्फी लेंगे। आइडिया, यही करते हैं पार्टी। पिज्जा पार्टी ये चल अपना कार्ड और पिन दे। मेरे कार्ड की डिटेल्स मैं खुद ही डालूँगी। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी के साथ शेयर ना करें। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। बाय गर्ल्स, कहाँ जा रही है? सुना नहीं, नो शेयरिंग। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूरदर्शन समाचार में। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के अंतर्गत कृषि आधारित प्रसंस्करण उद्योगों को बढ़ावा देने और कुटीर उद्योग के लिए ग्रामीणों को जोड़ने के उद्देश्य से राजनांदगांव में एक दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया गया। केंद्रीय सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के अंतर्गत खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा आयोजित इस सेमिनार में जिले के विभिन्न क्षेत्रों से आए ग्रामीण शामिल हुए और उन्होंने कृषि आधारित उद्योग स्थापित करने के संबंध में जानकारी प्राप्त की। खादी ग्रामोद्योग आयोग के संयुक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी बारामतेकर वाइके ने बताया कि इस सेमिनार के माध्यम से कृषि आधारित उद्योगों को बढ़ावा देना मुख्य उद्देश्य है।
इसका लाभ जो देखिए कि अभी ऑनलाइन स्मृति क्लस्टर्स में एप्लीकेशन समूह की तरफ से किया जा सकता है और जहां तक हमारे जो छोटे उद्यमी हैं वो prime minister's employment generation programme जो है हमारा, उसके अंतर्गत अपना प्रसंस्करण करने की जो प्रक्रिया करने का जो छोटा उद्योग है उसको लगा सकते हैं, उसके ऑनलाइन एप्लीकेशन है।
सेमिनार में आए ग्रामीणों को बताया गया कि वे एक समूह के रूप में क्लस्टर बनाकर भी कृषि आधारित उद्योग लगा सकते हैं। इसके लिए शासन की योजनाओं से उन्हें हर संभव मदद दी जाएगी। छत्तीसगढ़ में भी लोगों को अधिक से अधिक रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कृषि आधारित उद्योगों को बढ़ावा दिया जा रहा है। प्रदेश में कई ऐसे पर्यटन स्थल हैं जिन्हें अब तक विशेष पहचान नहीं मिली है। ऐसा ही एक स्थान है बालोद जिले का ओनाकोना गांव। ये गांव बालोद जिले के अंतिम छोर में बसा हुआ है, जो अब पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो रहा है। गंगरेल बांध के डुबान क्षेत्र में होने के कारण यहां आसपास की प्राकृतिक खूबसूरती को देखने के लिए बड़ी संख्या में पर्यटक आने लगे हैं। यहां बोटिंग की भी व्यवस्था की गई है, जिसका आनंद यहां आने वाले सैलानी उठाते हैं। ओनाकोना में मंदिर का निर्माण भी किया जा रहा है। ये मंदिर महाराष्ट्र के नासिक स्थित श्री त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग धाम की तर्ज पर किया जा रहा है। मंदिर के संरक्षक तीरथराज फुटान ने बताया कि ओनाकोना को पर्यटन की दृष्टि से विकसित करने का प्रयास शासन प्रशासन द्वारा किया जा रहा है।
काफ़ी लोग यहाँ आते हैं और आगे पर्यटन के लिए काफ़ी संभावनाएँ यहाँ पे है और छत्तीसगढ़ सरकार जो है इसको पर्यटन स्थल जो है घोषित कर चुकी है। आगे पर्यटन विभाग इस पे सर्वे करा करके आगे काम को बढ़ावा देगी और काफ़ी हद तक यहाँ के ग्रामीण के लोगों को आगे रोजगार मिलने का जो है संभावना है।
ओनाकोना आने वाले पर्यटकों का कहना है कि ये स्थान पर्यटन की दृष्टि से बहुत ही अच्छा है और यहाँ बार बार आने का मन करता है।
सुंदर स्थान है ये जो मंदिर मैंने देखा हूँ बहुत ही सुंदर तरीके से बना हुआ है। ये जहाँ ये जो डैम का पानी है आजू बाजू बहुत अच्छा लगता है बोटिंग करने में भी बहुत अच्छा लगा मुझे। और ये मंदिर तो बहुत ही सुंदर बन रहा है जब इसमें भगवान शिवलिंग की फोटो शिवलिंग की स्थापना हो जाएगी तो बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर हो जाएगा ये।
कांकेर से। मैं ओनाकोना का नाम बहुत टाइम से सुन रही थी बट I अभी आके इतना अच्छा फील हो रहा है, शांति, सुकून। अब और आने का मन हो रहा है। बोटिंग करके नेक्स्ट टाइम मैं पूरे फ्रेंड्स के साथ आऊँगी, बोटिंग करके बहुत अच्छा लगा।
उल्लेखनीय है कि ओनाकोना राजधानी रायपुर से करीब 90 किलोमीटर, धमतरी से 35 और बालोद से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहाँ सड़क मार्ग से आसानी से पहुँचा जा सकता है। देश भर में आज बसंत पंचमी और मां सरस्वती पूजा धूमधाम से मनाई जा रही है। इस अवसर पर श्रद्धालु विशेषकर विद्यार्थी विद्या और ज्ञान की देवी सरस्वती की पूजा कर रहे हैं। इस वर्ष कोरोना संक्रमण के मद्देनजर सरस्वती पूजा में हिस्सा लेने वालों की संख्या में कमी आई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा पर देशवासियों को बधाई दी है। एक ट्वीट में श्री कोविंद ने बसंत के आगमन पर लोगों के जीवन में सुख, समृद्धि और खुशहाली की कामना की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय सूचना तथा प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी बसंत पंचमी के अवसर पर बधाई दी है। इधर छत्तीसगढ़ में भी बसंत पंचमी के अवसर पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। मंदिरों, स्कूलों और घरों में मां सरस्वती की पूजा की जा रही है। राजधानी रायपुर के कालीबाड़ी में बसंत पंचमी का पर्व मनाया गया। इस मौके पर ज्ञान की देवी मां सरस्वती की विशेष पूजा अर्चना की गई। साथ ही पंडितों द्वारा बच्चों को विधिवत शिक्षा देने की शुरुआत भी की गई। वहीं पुरानी बस्ती स्थित महामाया मंदिर में भी बसंत पंचमी पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। भिलाई स्थित गायत्री और काली मंदिरों में बसंत पंचमी पर सरस्वती पूजा के साथ ही बच्चों का विद्यारंभ और अन्नप्राशन जैसे अनेक संस्कार भी किए गए। बच्चों का हाथ पकड़कर पेंसिल और चौक से लिखना सिखाया गया। गायत्री मंदिर के पुजारी वासुदेव शर्मा ने बताया कि आज बसंत पंचमी से उत्साह और उमंग की नई ऋतु की शुरुआत हो रही है।
संस्कृति में ज्ञान के देवी के रूप में सरस्वती माँ का पूजन होता है। ऐसा मान्यता है हमारे वेद शास्त्रों में। आज के ही दिन माँ सरस्वती का उद्भव इस पृथ्वी में लोक कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए, लोगों को दिशा देने के लिए आज का दिन ही बसंत पंचमी का दिन निश्चित किया गया है। और साथ ही साथ बसंत पंचमी आज से ही एक शानदार ऋतु प्रारंभ हो रहा है, नया उत्साह और उमंग का बसंत पंचमी, बसंत ऋतु का आगमन हो रहा है। तो आज से ही उसको हम लोगों ने बसंत पंचमी के रूप में मना।
बसंत पंचमी के अवसर पर विभिन्न विद्यापीठों और मंदिरों में हवन पूजन का भी विशेष आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। राजनांदगांव के कमला कॉलेज मैदान में एक दिवसीय राज्य स्तरीय तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस प्रतियोगिता में प्रतिभागियों ने अपनी कला का प्रदर्शन करते हुए लक्ष्य पर निशाना साधा। प्रतियोगिता में प्रदेश भर के लगभग डेढ़ सौ तीरंदाजों ने हिस्सा लिया। अभिलेख अग्रहरी फाउंडेशन जिला और पुलिस प्रशासन द्वारा आयोजित इस प्रतियोगिता में विजेता और उप विजेता खिलाड़ियों को पुरस्कृत किया गया। प्रतियोगिता में शामिल होने आए खिलाड़ियों ने बताया कि तीरंदाजी में कई खिलाड़ी संसाधनों के अभाव में अपनी प्रतिभा नहीं दिखा पाते हैं। तीरंदाजी को प्रोत्साहित करने और खिलाड़ियों की मदद के लिए शासन, प्रशासन तथा स्वयंसेवी संस्थाओं को आगे आना चाहिए।
खिलाड़ियों को भी जैसे कि ड्रेस हो गया, धनुष हो गया, ये सब चीज़ बाहर से मंगवाते हैं तो इसका जो कॉस्ट है बहुत महँगा पड़ता है। ये सबसे बड़ी दिक्कत है हम लोग के अभी। और जो।
मैं छुरिया से आई हूँ और मैं हॉस्टल में रहती हूँ। तीन बार नेशनल खेल चुकी हूँ उड़ीसा से और चार साल से अभी तीरंदाजी खेल रही हूँ।
राज्य स्तरीय तीरंदाजी प्रतियोगिता 12 राउंड में खेली गई, जिसमें प्रतिभागियों ने 12 राउंड में लक्ष्य पर 36 तीर चलाए। प्रतियोगिता में राज्य और राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी भी शामिल हुए। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।